बड़ी खबर एप्लिकेशनों के अंदर चल रहे फर्जीकल श्ट्राइक में मोदी जी ने चाइना के 59 एप्लिकेशन को मार गिराया है PUBG दुम दबा के भाग रहा था और इस भाग दोड की रेस में PUBG को पाकिस्तान में पकड़ लिया गया है और फिलाल PUBG को पाकिस्तान में बैं कर दिया गया है दोस्तों इंडिया के अंदर चाइना के 59 एप्लिकेशन को बैन कर दिया गिया है जिसमें लोगों का प्यारा दुलारा एक टिक टोक भी सामिल है और टिक टोक के हटने से टिक टोकर्स को तड़कते हुए देखकर कुछ लोगों का ये सवाल उठाना था और कुछ लोगों का ये कहना था कि लगे हांथ PUBG को विलाज मारी दाना चाहिए तो इसमें कुछ लोगों का ये कहना था कि PUBG गेम चाइना का नहीं है इसलिए PUBG बैन नहीं होगा लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दू कि जिस वक्त PUBG गेंच चाइना के अंदर इंटर होना चाहा रहा था उस वक्त चाइना के अंदर PUBG को नहीं गुषने दिया जा रहा था कुछ उद्दो फुद्दो अनाप सनाप रिजन्स बता के उसको अपने अंदर इंटर होने से मना कर दिया चाइना ने लेकिन जब PUBG मोबाइल को Tencent जो की चाइना की कमपनी है उसको 10% का सेर PUBG के अंदर दिया गया तो हमारे दर्श में चाइना के 59 अप्लिकेशन को मोदी जी ने बैन कर दिया और पाकिस्तान में फिलाल PUBG को बैन कर दिया गया है कि PUBG गेम की वज़ा से बच्चों के स्वास्ट पे नुकसान पड़ रहा है और साधी में एक बड़े पैमाने पे लोग PUBG के आदी होते जा रहे हैं जो स्वास्ट के लिए हनिका रखे और इसी पर एक्षन लेते हुए पाकिस्तान टेली कम्यूनिकेशन रेग्यूलेटरी ने फिलाल PUBG के अंदर टेंपरोरली बैन लगा दिया है मतलब टेंपरोरली लगा है अभी फाइनल नहीं हुआ है अभी भी उम्मीत रख सकते हैं पाकिस्तान के यूजर और अभी के लिए ये बताया जा रहा है कि पाकिस्तान की यूजर अगर PUBG को ओपन करते हैं तो ओपन तो होगा लोडिंग भी लेगा लेकिन लोडिंग ही लेता रहेगा खेलने घंटा भी नहीं दिया जाएगा इसी के साथ साथ में पाकिस्तान के पीटीय ने अपने ट्वीटर हैंडल से ट्वीट करके कहा है कि PUBG गेम समय की बरबादी है इससे बच्चों के फिजिकल और मेंटल हेल्थ पे बुरा असर पड़ रहा है पीटीय ने कहाँ PUBG बंद करने का फैसला उस वक्त उठाया जब आम लोगों के साथ मीडिया मीडिया रिपोर्टर्स में भी PUBG गेम की वज़ा से आत्मात्या के मामले बढ़ने के शिकायत आने लगी साथी PUBG मामले में लाहोर हाई कोट ने पीटीय से जवाब तलब किया था दरसल बीते 24 जून को 16 साल के एक पाकिस्तानी बच्चे ने PUBG का मिसन पूरा ना करने की वज़ा से कुछ कुछी कर ली थी यह तो हो गई पाकिस्तान की बात लेकिन भारत में भी कुछ रिपोर्ट्स में PUBG को लेकर स्वास्त चिंताय जाहिर की गई है अब देखना यह है कि मोदे जी इस पर क्या कदम उठाते हैं और साथे में आप लोगों को पता ही है कि जिस वक्त चाइना के 59 एप्लिकेशन को बैन किया गया उस वक्त कुछ लोगों ने मुहीम भी छड़ दे थी कि PUBG को भी बैन करी दो खैर अभी तक तो इंडिया के अंदर से ऐसी कोई भी रिपोर्ट निकल के नहीं आई है जिसमें PUBG को बैन किया जा रहा हो लेकिन अगर गलते से निकल भी जाती है तो गबराने वाली कोई बात नहीं है सारे के सारे PUBG लवर दोड़े सले जाना योगी जी के पास में योगी जी को अपना दुखला सुनाना कि योगी जी PUBG को बैन किया जा रहा है और योगी जी बस एक ही बार चिला देंगे कि आज से PUBG का नाम बदल के सबजी कर दो तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो काफी अच्छा लगा होगा और जिन लोगों ने भी हमारी पिछली वीडियो को नहीं देखा है तो जाए कि उस वीडियो को देख लिजेगा उस वीडियो में हम लोगों ने बात किया है कि इंडिया के अंदर चाइना के 59 अप्लिकेशन को बैन करना क्या चीन के मुद्दों से लोगों को भढ़काना था जरूर से उस वीडियो को देखेगा और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिएगा साथे में कमेंट कीजिएगा वीडियो के नीचे और अच्छा लगे तो भईया वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर लिजिएगा तक हम कोई भी वीडियो डाले तो वो आपके पास में पहुंच जाए और अब हम चलते हैं जाके आप लोग पबजी खेलो पाकिस्तान वाले घंटा बजाओ हमें फरक नहीं पड़ता हम मिलते हैं और में इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ में तब तक के लिए गुड़ बाई और थैंक्स पर वाचिंग दिल पे मतले ना भाई जश्ट मजाख किया था